अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है वो खैरियत से होंगे। तो आज जो है पढ़ेंगे information and communication technology. देखें, आपका जो कंप्यूटर काम करता है वो information पे काम करता है, यानी आप जो उसे डेटा देते हैं फिर वो उस डेटा से कोई information हासिल करता है। अब मुझे यहाँ पर पता है कि आप लोगों के लिए information और डेटा ये दोनों लफ्ज़ है तो पुराने, आपको इनकी स्पेलिंग्स भी आती है, आप लोगों को पता भी है भाई information का मतलब है आपके पास मालूमात और डेटा का मतलब है आपके पास किसी भी चीज़ का कुछ हिस्सा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अब आपके पास मुश्किल क्या बनती है कि कंप्यूटर में क्या चीज़ information है, क्या चीज़ आपके पास डेटा है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा वाज़ेह करते हैं। देखिए, मेरे पास जो है वो तीन स्टूडेंट्स हैं, student A, student B, student C. अब सबसे पहले अगर आपने इस चैप्टर में डेटा और information को समझ लिया तो इंशाल्लाह ये पूरा का पूरा चैप्टर आपके लिए इजी हो जाएगा। बस डेटा और information पे ही ये पूरा का पूरा चैप्टर बेस करता है। तो चैप्टर नंबर 18 आज से हमारा स्टार्ट हो रहा है और पहला ही टॉपिक है हमारे पास data, information and communication technology. तो देखें, यहाँ पर सबसे पहले मेरे पास तीन स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट ए, बी, सी। तो आप चाहें तो इन्हें अली कह सकते हैं, इन्हें बासित कह सकते हैं, क्योंकि ये ए है तो अली, बी है तो बासित। अब सी से क्या नाम आता है आपके पास? आ, सी से, हाँ, सी से मुश्किल नाम है, लेकिन इसको स्टूडेंट सी ही कहा जाता है। अब आपको कोई अच्छा सा नाम पता है ना जो सी से स्टार्ट होता हो, तो वो कमेंट कर देना, ठीक है। अच्छा, अब आ जाते हैं कि यहाँ पर अब मुझे भाई स्टूडेंट ए जो है ना वो हमारे पास पढ़ता है class एट में, ठीक है। ये इनकी क्लास है, इनकी क्लास जो है वो क्लास कौन सी है, इनकी क्लास है एट, मतलब तमाम स्टूडेंट की क्या क्लासें हैं हमने ये देखना है। तो स्टूडेंट ए class एट में पढ़ता है, स्टूडेंट बी जो है वो टेंथ में पढ़ता है और स्टूडेंट सी भी टेंथ में पढ़ता है, ठीक है। अच्छा, आ, इसे भी ऐसे कर देते हैं, ठीक है। अब यहां से मैं आपको डेटा और information का फर्क बताऊंगा, ठीक है। तो ये मेरे पास आ गया डेटा, तो ये मेरे पास आ गया डेटा के भाई स्टूडेंट ए भी class एट में है, स्टूडेंट बी भी क्लास टेंथ में है, स्टूडेंट सी क्लास टेंथ में, ठीक है। थोड़ा सा इसको बेहतर ड्रॉ करते हैं ताकि हमें समझने में भी आसानी रहे। अच्छा, अब आ जाते हैं इनकी एज पर, ए जी ई एज पर, ठीक है। तो स्टूडेंट ए की जो एज है, जो अमूमन एज होती है, क्या होती है, जो class एट में बच्चे होते हैं चौदह साल है, ठीक है। स्टूडेंट बी की सोलह साल है और स्टूडेंट सी की जो है वो पंद्रह साल है, ठीक है। अब आ जाते हैं इनके फेवरेट सब्जेक्ट पर, ठीक है, जो मैं एस लिख रहा हूँ, सब्जेक्ट एस यू बी लिख रहा हूँ, सब्जेक्ट। इनका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है? तो स्टूडेंट ए का फेवरेट सब्जेक्ट है इंग्लिश, स्टूडेंट बी का फेवरेट सब्जेक्ट है मैथ और स्टूडेंट सी का जो फेवरेट सब्जेक्ट है वो है मैथ।
तो ये जो चीजें मैंने आपको प्रोवाइड की ना, ये था डेटा। डेटा क्या होती है? डेटा आपके पास रॉ इंफॉर्मेशन होती है, यानी रॉ क्वांटिटीज होती हैं जो आपको दी जाती हैं। अब उस डेटा से आप इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं। अब इंफॉर्मेशन क्या होगी? इंफॉर्मेशन यहां पर यह होगी कि इन तीनों में क्या चीज सिमिलरिटी है, इन तीनों में क्या चीज सेम है। तो ये आपके पास इंफॉर्मेशन है, यानी डेटा से कोई मालूमात हासिल करना ये इंफॉर्मेशन है। याद रखना, इंफॉर्मेशन क्या है? डेटा से कोई मालूमात निकालना। फॉर एग्जाम्पल, मेरा घर कहाँ है, मैं क्या करता हूं, आपके पास कुछ भी नहीं है, यानी आपके पास डेटा नहीं है। अब आपके पास जब डेटा ही नहीं है तो आप कोई इंफॉर्मेशन निकाल ही नहीं सकते उससे, है ना। ना आपको पता है कि मेरा नाम क्या है, ना आपको पता है कि मेरा घर कहाँ है, ना आपको पता है मैं कौन से कोचिंग में पढ़ाता हूँ या पढ़ता हूँ या कौन सी यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ, आपको कुछ भी नहीं पता, यानी आपके पास कोई भी क्या नहीं है, डेटा नहीं है, कोई भी चीज आपके पास कोई भी मालूमात नहीं है, ठीक है। मैं मालूमात का वर्ड इंफॉर्मेशन में भी इस्तेमाल कर रहा हूँ, डेटा में भी इस्तेमाल कर रहा हूँ, इससे कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। डेटा बेसिकली आपके पास चंद जो है वो नंबर्स होते हैं। आप अगर डेटा को, डेटा की अगर आप इंग्लिश चेक मतलब इसको डिक्शनरी में डालेंगे ना, तो इसके भी कहीं ना कहीं आपको मालूमात जो है ना वो इंफॉर्मेशन वाले ही मिलेंगे। आप करके देखिएगा, आप जो है वो लिखिएगा डी ए डेटा, ठीक है। तो दरियाफ्त की हुई बात यानी मालूमात, ठीक है। देखो इसमें भी आपके पास अगर मैं इसको डेटा को चेक कर रहा हूं तो मेरे पास क्या आ रहा है, मालूमात। तो डेटा और ये डेटा का आपको नजर आ रहा होगा मालूमात आ रहा है, ठीक है। मैं थोड़ा सा पीछे करता हूँ, शायद नहीं नजर आ रहा, लेकिन अगर आप डिक्शनरी से चेक करोगे डेटा के मतलब आ रहे होंगे मालूमात। अब इंफॉर्मेशन चेक कर लेते हैं, इंफॉर्मेशन क्या होती है। तो इंफॉर्मेशन के मा-, मा-, इंफॉर्मेशन का भी जो है वो मालूमात ही आ रहा है। देखो यहाँ पर मालूमात लिखा हुआ आ रहा है, तो दोनों के मायने तो सेम ही आ रहे हैं उर्दू में, लेकिन डेटा क्या होता है? डेटा आपके पास चंद नंबर या चंद मालूम, कुछ मालूमात होती हैं, उस मालूमात से आप कंक्लूसिव जो है वो कोई चीज हासिल करें, ये इंफॉर्मेशन होती है। अब मेरे पास मालूमात तो है यहाँ पर कि भाई स्टूडेंट ए जो है वो क्लास एट में पढ़ता है, स्टूडेंट ए जो है वो चौदह साल का है, स्टूडेंट ए को इंग्लिश का सब्जेक्ट पसंद है, स्टूडेंट बी जो है वो क्लास टेंथ में पढ़ता है, स्टूडेंट बी जो है वो सोलह साल का है, मैथ का सब्जेक्ट पसंद है, स्टूडेंट सी जो है वो क-, अ, दस साल का है, ठीक है, अ, क्लास टेंथ में पढ़ता है, स्टूडेंट सी जो है वो पंद्रह साल का है और उसको भी मैथ पसंद है। तो ये मेरे पास हो गया डेटा, ठीक है, डेटा आ गया। कहते हैं ना भाई आपके पास ये डेटा है। अब इस डेटा से आपने मालूमात निकालनी है। मालूमात क्या निकालनी है? इन तीनों में क्या चीज सिमिलरिटी है, क्या चीज सेम है, ठीक है, सिमिलरिटी क्या है इनमें, सिमिलरिटी। तो इन तीनों में क्या सिमिलरिटी है ये आपने बताना है, ठीक है, क्योंकि हमारे पास डेटा तो मौजूद है लेकिन यहां पर अभी हमारे पास इनमें क्या सिमिलरिटी है ये हमारे पास नहीं है, ठीक है।
अच्छा सिमिलर यहाँ भी आ जाता है, ठीक है, सिमिलरिटी। तो सिमिलरिटी ये है कि ये तीनों हमारे पास क्या हैं, स्टूडेंट हैं। ये तीनों क्या हैं, स्टूडेंट्स हैं, S T U D E N T S, students. तो ये तीनों हमारे पास हैं स्टूडेंट। तो ये इनके अंदर आपके पास क्या आ गई, ये इनके पास, ये इनके अंदर आ गई सिमिलरिटी। अब ये जो स्टूडेंट आपने पता किया है ना, ये आपके पास इंफॉर्मेशन आ गई। ये क्या है स्टूडेंट, ये इंफॉर्मेशन है। ये क्या है आपके पास, ये इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन। ये आपके पास मालूमात आ गई कि भाई तीनों में एक चीज सेम है, वो है आपके पास स्टूडेंट्स। डेटा नहीं होता, इंफॉर्मेशन हासिल नहीं होती, ये याद रखिएगा। इंशाल्लाह ये बात समझ में आ जाएगी, फिर ये पूरा टॉपिक आपको, पूरा चैप्टर यहीं से क्लियर होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो सिमिलरिटी क्या है कि तीनों के तीनों स्टूडेंट हैं। अच्छा, अब ए और बी में क्या सेम है, ए और बी में क्या सेम है, ए और बी में क्या सिमिलरिटी है, ये आपने इंफॉर्मेशन निकालनी है, ठीक है। तो similarity, similar, similarity, sorry similarity पढ़ रहा हूँ, similarity, uh, in B and C, B and, B and C. तो बी और सी में ये सिमिलरिटी है कि दोनों के दोनों क्लास टेंथ में हैं, क्लास टेंथ में है। ए और बी में कोई से, ए और बी में सिमिलरिटी नहीं है क्लास के हिसाब से, क्योंकि ए तो क्लास एट में है लेकिन बी क्लास टेंथ में है। लेकिन बी और सी में एक चीज सिमिलरिटी है कि दोनों के दोनों क्लास टेंथ में है। तो डेटा से कोई इंफॉर्मेशन आप हासिल करते हो, तो इंफॉर्मेशन कहां से निकलती है आपके पास, डेटा से निकल कर आती है। तो कंप्यूटर भी बिल्कुल यही काम करता है, वो जो डेटा आप उसे देते हो उससे वो कोई इंफॉर्मेशन निकालता है। यानी आप अगर ए दबाते हो तो ए दबा, जब आप कीबोर्ड पे ए प्रेस करते हो तो कंप्यूटर के जो प्रोसेसर है उसमें डेटा जाता है, वो डेटा प्रोसेस होता है और वो चेक करता है कि ए दबाया गया है, तो वो आपको मॉनिटर पे ए शो कर देता है। कभी ऐसा हुआ है? कभी भी ऐसा नहीं हुआ होगा कि आपने कीबोर्ड पे जो है वो बी प्रेस किया हो और मॉनिटर पे सी लिखा हुआ गया हो, नहीं ना? क्यों? क्योंकि जब आप बी का डेटा देते हो तो कंप्यूटर उसे बिल्कुल सही तरह से प्रोसेस करके मॉनिटर पे सी शो कर देता है। तो ये याद रखना बस, ठीक है। तो डेटा से आपने इंफॉर्मेशन हासिल कर ली, और भी इंफॉर्मेशन आप निकाल सकते हो। बी और सी में और क्या सिमिलरिटी है, उन दोनों को मैथ पसंद है, ठीक है भाई, हमें भी मैथ पसंद है, उन दोनों को मैथ सब्जेक्ट पसंद है। अब क्या डिसिमिलरिटी है? अब डिसिमिलरिटी ये है आपके पास, डिसिमिलरिटी ये है कि इनके अंदर कोई भी सिमिलरिटी नहीं है, ठीक है। डिसिमिलरिटी ये कि इनमें कोई भी चीज सेम नहीं है, ये तमाम इन, इन तीनों के अंदर कोई भी चीज सेम नहीं आ रही। देखो क्लास तीनों की अलग है, दो की तो सेम है लेकिन तीनों की एक जैसी क्लास नहीं है, एज भी तीनों की एक जैसी नहीं है और सब्जेक्ट भी एक तीनों का एक जैसा नहीं है, ठीक है। तो ये बात आपने याद रखनी है कि डिसिमिलरिटी यानी तीनों में कोई भी चीजें कॉमन नहीं है, यानी एक काम जो तीनों कर रहे हों, तीनों स्टूडेंट तो हैं लेकिन और कोई भी चीज तीनों में सेम नहीं है। मतलब यहाँ डिसिमिलरिटी क्या है कि तीनों यहाँ पर अलग-अलग, मतलब दो तो सेम क्लास में लेकिन कोई भी ऐसा इनमें ऐसा नहीं है कि तीनों एक ही चीज पर आ रहे हों, तो ये इनकी डिसिमिलरिटी आपने याद रखनी है। अच्छा, अब अगर मैं इसकी एज जो है ना, एज इसकी यहाँ पर, अ, मतलब एज नहीं, इसकी क्लास यहाँ पर 9 कर देता हूँ, तो डिसिमिलरिटी क्या आ जाएगी, क्लास आ जाएगी आपके पास, ठीक है। यानी क्लास तीनों में अलग है, अभी मैंने चेंज किया थोड़ा सा डेटा, तो तीनों में क्लास अलग आ गई, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है कि डेटा आपके पास कुछ मालूमात होती है, उस मालूमात से आप कोई कंक्लूसिव डेफिनेशन, कंक्लूसिव चीजें निकालते हो, उसको इंफॉर्मेशन कहते हैं, ठीक है। डेटा आपके पास चंद नंबर होते हैं, उस नंबर से आप मालूमात निकालते हो या कुछ चीजें होती हैं आपके पास, ठीक है। तो ये आप याद रखना। अब आ जाते हैं अपने, हाँ, इसको पढ़ लेते हैं। तो ये आपको इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। डेटा सिर्फ आपके पास नंबर्स होते हैं या नंबर्स नहीं है तो कुछ आपके पास जो है वो जानकारी होती है, उस जानकारी से आप कुछ खास मालूमात हासिल करते हो कि भाई क्या चीज़ सेम है, क्या चीज़ सेम नहीं है। अच्छा, तो यहाँ पर आपके पास लिखा हुआ है data, process data is termed information in computer. तो प्रोसेस डेटा यानी डेटा से आप, डेटा पर आपने काम किया और उसमें जो सिमिलरिटीज थी, डिसिमिलरिटीज थी वो निकाली, वो इंफॉर्मेशन है आपके पास, ठीक है। वो क्या है, इंफॉर्मेशन। आपके पास कुछ न, कुछ चीज़ें थी, कुछ मालूमात थी, उस मालूमात में क्या चीज़ सेम था, क्या चीज़ सेम नहीं था, ये इंफॉर्मेशन थी, ठीक है, ये याद रखिएगा। अच्छा, अच्छा मैं यहाँ पर आपको ग्रुप्स का और उसका बता दूँ, नोट्स का। देखो भाई, अगर ग्रुप में ऐड होना है ना तो साल में सिर्फ एक बार फीस पे करनी होती है। अब वो होती है फाइव, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब इस फीस में आपको तमाम सब्जेक्ट के नोट्स का पीडीएफ, तमाम सब्जेक्ट के गेस पेपर, तमाम सब्जेक्ट के मॉडल पेपर, तम-, आ, लेक्चर मिलेंगे आपको फिजिक्स, मैथमेटिक्स और इंग्लिश के, ठीक है। आपको जो है वो तमाम सब्जेक्ट के जो है वो बुक का पीडीएफ, तमाम सब्जेक्ट की प्रैक्टिकल बुक्स और लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन और टेस्ट सेशन मिलेगा, ठीक है। सिर्फ एक साल में एक बार फीस देनी है, तो आप लोग ज़रूर ग्रुप में ऐड हो जाइएगा, तमाम चीज़ें वहाँ मिलेंगी तो और अच्छा पढ़ने में आसानी रहेगी। सिर्फ नोट्स चाहिए तो 500 फीस है, तमाम सब्जेक्ट के नोट्स आपको मिल जाएंगे। इन नोट्स के अंदर तमाम न्यूमेरिकल्स, तमाम क्वेश्चन आंसर्स, तमाम जो है वो एमसीक्यूज जो बुक में गिवन है वो सॉल्व होंगे। तो न्यूमेरिकल आपको फिजिक्स के भी सॉल्व मिलेंगे, केमिस्ट्री के भी सॉल्व मिलेंगे, तो यहाँ पर आपको बहुत आसानी हो जाएगी इन नोट्स में। और ये वाहिद नोट्स मिलेंगे आपको किसी भी कोचिंग के जिसमें तमाम चीज़ें आपको सॉल्व मिलेंगी, ठीक है। आप चाहें तो लेकर चेक कर सकते हैं, मतलब नोट्स बाय करके चेक कर सकते हैं।
अब यहाँ पर आ जाता है। अच्छा, आई सी टी का मतलब क्या होता है? जैसे होता है ना आई सी यू, इसी तरह से आई सी टी ये एक्रोनियम है, information and computer technology. I C T का मतलब क्या होता है? In sorry information communication technology, मैंने इसे कंप्यूटर बोल दिया। तो information communication take, यहाँ पर आ गया आपका टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो ये आपका जो है वो आई सी टी होता है, information and communication technology. तो यहाँ पर याद रखिएगा, हमारा जो कंप्यूटर काम करता है वो इंफॉर्मेशन पे काम करता है, ठीक है, इंफॉर्मेशन पर। अब बार बार मैं इंफॉर्मेशन और डेटा के वर्ड को एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आगे बहुत बार ये इस्तेमाल हो गई ये दो वर्ड, तो आपने बस याद रखना है। हाँ, डेफिनेशन थोड़ी बहुत बता दिया करूंगा बार बार ताकि रिवीजन हो जाए। A computer analyse data and extract information. तो अभी जो हमने डेटा से इंफॉर्मेशन निकाली, यही काम कंप्यूटर भी करेगा। यानी अगर आप कंप्यूटर को ये बता दो कि तीन स्टूडेंट्स हैं, उनकी क्या क्लास है, आ, क्या उनकी एज है, कौन से उन्हें सब्जेक्ट पसंद है, तो जो काम आपने यहाँ पर बोर्ड पर हमने किया वही काम कंप्यूटर भी आपको करके देगा। वो सिमिलरिटीज बता देगा, वो वहां पर डिसिमिलरिटीज बता देगा उन तीनों में, और वो बहुत सारी चीजें वहां पर बता देगा, ठीक है। मुझे लिखे रहने देना चाहिए था चार्ट ताकि आपके दिमाग में रहता। अच्छा, अब डेटा बहुत तरीके का हो सकता है। डेटा आपके पास जो है वो नंबर में भी हो सकता है, डेटा आपके पास जो है वो सिग्नल्स में भी हो सकता है, डेटा बहुत किस्म के होते हैं, ठीक है। लेकिन जब आप भेजते हैं डेटा, जब आप कंप्यूटर को भेजते हैं तो कंप्यूटर उस डेटा से इंफॉर्मेशन हासिल कर लेता है, याद रखिएगा। इसे हम आगे और थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेंगे। अच्छा, हर डेटा एक, हर इंफॉर्मेशन एक खास जगह पर कंप्यूटर स्टोर कर लेता है, क्योंकि फिर दोबारा भी आपको उस इंफॉर्मेशन की जरूरत पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल, आपने एक तस्वीर अपलोड की, आपने एक तस्वीर जो है वो कंप्यूटर में अपलोड कर दी, इंस्टॉल कर, कंप्यूटर में जो है वो आपने डाउनलोड कर ली है किसी फेसबुक के साइट से कहीं से, तो फिर वो एक डेटा था, फिर उस डेटा को उसने इंफॉर्मेशन बनाया, अब इंफॉर्मेशन को उसने एक जगह पर सेव कर लिया है कंप्यूटर ने, ठीक है। An electronic based system for transmitting, receiving, processing and retrieving information is known as information, ठीक है। याद रखना, कंप्यूटर डेटा को प्रोसेस भी करता है, कंप्यूटर इंफॉर्मेशन को सेंड भी करता है, कंप्यूटर जो डेटा आता है या जो इंफॉर्मेशन होती है उसे रिट्राइव भी करता है, दोबारा हासिल भी करता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक काम अगर आपने कभी बहुत पहले करा था तो कंप्यूटर उसको याद नहीं होगा कि आपने वो क्या काम करा था, नहीं, एक हिस्ट्री भी बनती जाती है कंप्यूटर में। अगर आपने कोई तस्वीर आज से पाँच साल पहले अपने कंप्यूटर में सेव की थी और वही कंप्यूटर अभी भी आप चला रहे हो तो कहीं ना कहीं वो तस्वीर अभी भी आपके कंप्यूटर में मौजूद है। अगर आप दोबारा हासिल करोगे तो वो हासिल हो जाएगी, वो एक इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, ठीक है। वो एक ख़ास तरह का जो चीज़ है वो आपको हासिल हो जाएगी। बाकी मैंने आपको बता दिया information and communication technology ICT होता है, ठीक है। ये एक्रोनियम इसमें बहुत आएंगे। अच्छा, टेली कम्युनिकेशन क्या होता है? बहुत बार आप सुनते हो ना कि टेली कम्युनिकेशन कंपनी है, तो जब टेली कम्युनिकेशन, टेली कम्युनिकेशन, अच्छा टेली कम्युनिकेशन का मतलब होता है डेटा को, इंफॉर्मेशन को लॉन्ग डिस्टेंस पे भेजना, इसको आप कहते हो टेली कम्युनिकेशन। क्या होता है टेली कम्युनिकेशन? के इंफॉर्मेशन को लॉन्ग डिस्टेंस पे सेंड करना। अब आपके पास जो ये टेली कम्युनिकेशन कंपनीज होती हैं, जैसे कि सिम की जो कंपनियां हैं वो भी टेली कम्युनिकेशन कंपनियां होती है, मैं नाम भी ले लेता हूँ, जोंग, टेलीनॉर, वारिद, वारिद तो अब ख़त्म ही हो गई है, मोबलिंक और दूसरी कंपनियां जो हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं। अब ये क्या करती हैं, ये भी आपकी इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह भेजती हैं। फॉर एग्जांपल आपने एक मैसेज टाइप किया, एक इंफॉर्मेशन थी, वो एक मैसेज, वो एक इंफॉर्मेशन थी ना, पहले आपने एक इंफॉर्मेशन दी, उसको सेंड करा। अब आप खुद तो जाती नहीं हो सेंड करने के लिए मैसेज को, मैसेज आपका कौन पहुंचाता है? आपका मैसेज जो है वो पहुंचाती है टेली कम्युनिकेशन कंपनी। यानी जो आपकी इंफॉर्मेशन होती है वो कंपनी अपने सर्वर के थ्रू, तारों के थ्रू आपके दोस्त तक पहुंचा देती है, जिस दोस्त को भी आपने वो मैसेज जो है वो सेंड किया होता है। ठीक है, देखो यहां पर मैं देखो ये आपका मैसेज है। अब ये मैसेज एक इंफॉर्मेशन है ना, ये एक इंफॉर्मेशन है। अब इस इंफॉर्मेशन को टेली कम्युनिकेशन की जो कंपनियां हैं, टेली कम्युनी, अच्छा यहाँ पूरा एक वही मैं मुझे लग ही रहा था यहाँ कुछ मसला हुआ है। तो टेली कम्युनिकेशन की जो कंपनी होगी आपके पास, टेली कम्युनिकेशन की कंपनी होगी, वो मैसेज आपके दोस्त तक पहुंचाएगी। ठीक है, ये आपका दोस्त है, ये आपके फ्रेंड तक पहुंचाया, ये थे आप यानी यू, ठीक है, ये आप थे, आपने मैसेज टाइप किया, टेली कम्युनिकेशन कंपनी ने उस मैसेज को आपके दोस्त तक पहुंचाया, आपने खुद नहीं पहुंचाया, आप खुद नहीं पहुंचा सकते। क्यों नहीं पहुंचा सकते? आपको लगता है कि आप अपने दोस्त को मैसेज सेंड कर रहे हो, लेकिन असल में वो मैसेज जो है वो पहुंचाने का काम करती है टेली कम्युनिकेशन कंपनी। टेली कम्युनिकेशन कंपनी के बगैर आप मैसेज जो है वो नहीं सेंड कर सकोगे। तो ये कंपनी जो है वो बहुत ज़रूरी होती है आपके मैसेजेस को सेंड करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अब अगर आपके पास सिग्नल आना बंद हो जाए तो आप क्या कहते हो कि सिग्नल नहीं आ रहा है, यानी टेली कम्युनिकेशन कंपनी का जो सिग्नल होता है वो नहीं मिलता, तो आपके पास जो सिम है वो सिग्नल आपका पहुंचाती है। ठीक है, ये याद रखना, ये मैंने समझा दिया, इससे पहले शायद आपको ये बात ना पता हो।
ठीक है, अब आ जाते हैं the above term can be define separately as. अच्छा, अब इन टर्म्स को सेपरेटली भी डिफाइन करते हैं। Information technology is the scientific, uh, scientific approach for storing information, organizing it for optional use and communication it to other. तो टेली कम्युनिकेशन जो है, tele information technology, information technology में बेसिकली क्या होता है, Information technology में आपका डेटा, आपकी इंफॉर्मेशन जो है उसको स्टोर किया जाता है, सेव किया जाता है। ये एक साइंटिफिक है, ये मतलब ये चीज़ साइंस से रिलेट करती है कम्युनिकेशन, ठीक है। तो कम्युनिकेशन में आपके इंफॉर्मेशन को स्टोर किया जाता है, उसे सेव किया जाता है, उससे जो है वो मालूमात हासिल की जाती हैं, फिर उस इंफॉर्मेशन को आगे पहुंचाया जाता है, उस इंफॉर्मेशन को और स्ट्रॉन्ग बनाया जा रहा होता है। तो ये याद रखना, the process of transmitting information over long distance is known as telecommunication. तो यहाँ पे बात लिखी हुई है कि दूर तक आपके मैसेज को, दूर किसी दूर जगह पर आपके मैसेज को भेजना अपने वायरिंग, अपने कनेक्शन के जरिए से, ये होता है टेली कम्युनिकेशन। तो टेली कम्युनिकेशन का मतलब I hope समझ में आ गया होगा कि आपकी इंफॉर्मेशन को आपकी इजाज़त से किसी और तक पहुंचाना, बगैर इजाज़त के नहीं। अब आपने कोई मैसेज टाइप नहीं किया, सिर्फ आपने मैसेज लिखा था, खुद ब खुद कंपनी ने सेंड कर दिया, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है। जब तक आप मैसेज सेंड नहीं दबाओगे, सेंड का मतलब आप इजाज़त दे रहे हो कंपनी को कि हाँ अब ये मैसेज आप पहुंचा दें दोस्त तक। फॉर एग्जाम्पल आपने अपने दोस्त को बुरा भला लिखा लेकिन सेंड नहीं दबाया, कंपनी ने खुद ही भेज दिया, तो आप तो गुस्सा हो गए कंपनी पे, अच्छा काम किया भेज दिया, <laughs> लेकिन आप गुस्सा हो गए। तो जब तक सेंड आप नहीं दबाते तो वो मैसेज यहाँ नहीं पहुंचता। तो सेंड जो है वो टेलीकम्युनिकेशन कंपनी के लिए एक सिग्नल है कि हाँ मेरा मैसेज अब आगे पहुंचा दिया जाए, तो वो पहुंचा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसे बहुत डिटेल में 20 मिनट लेके एक्सप्लेन कर दिया। अब इसके बाद पढ़ेंगे components of computer base information system, कि कौन-कौन से जो कंपोनेंट है कंप्यूटर के वो इंफॉर्मेशन पे बेस करते हैं, ठीक है। तो वो इसके फौरन बाद ही अपलोड कर दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये समझ में आ गया होगा, इसमें कोई सवालात नहीं है वरना करा देता। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़। अपनी कीमती दुआओं में ज़रूर याद।